नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9NEWS और मैं हूं आपके साथ नेहा। केंद्रीय गृह राज्य मंत्री ajay mishra teni ने बीते दिन सत्ता की हनक में मर्यादा भूलकर मीडिया के साथ अभद्रता की थी। उनके इस व्यवहार से बीजेपी आलाकमान भी नाराज बताए जा रहे हैं। वहीं सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक टेनी को दिल्ली तलब किया गया है। सूत्रों के मुताबिक पार्टी के बड़े नेता ने टेनी को फोन कर जमकर फटकार लगाई है। गौरतलब है कि बीजेपी मिशन 2022 के तहत काफी फूंक फूंक कर कदम रख रही है। ऐसे में पार्टी नहीं चाहती कि उनके नेताओं की वजह से किसी भी तरह का विवाद खड़ा हो। अ, बता दें कि ajay mishra teni उत्तर प्रदेश के लखीमपुर से सांसद हैं। कल लखीमपुर में एक सरकारी कार्यक्रम के दौरान गृह राज्य मंत्री ajay mishra teni, अ, एक न्यूज के, अ, पत्रकार, मीडिया पत्रकार के साथ अभद्रता करते हुए दिखाई दिए। पत्रकार ने टेनी से लखीमपुर कांड को लेकर एसआईटी जांच में उनके बेटे का नाम आने पर सवाल पूछा था। सवाल पू-, सुनते ही मंत्री भड़क उठे और पत्रकार से बदसलूकी करने लगे। गुस्से में आग बबूला नजर आ रहे ajay mishra teni ने, अ, पत्रकार को डराने धमकाने की पूरी कोशिश की। वहीं इस दौरान वहां मौजूद दूसरे रिपोर्टर को मंत्री ने फोन बंद करने की धमकी भी दी थी। साथ ही टेनी कहते सुने गए कि ऐसा है बेवकूफी के सवाल मत करो, दिमाग खराब है क्या बे, फोन बंद कर दे। कांग्रेस पार्टी की राष्ट्रीय महासचिव नेता प्रियंका गांधी ने केंद्रीय गृह राज्य मंत्री ajay mishra teni को लेकर मोदी सरकार पर बड़ा हमला बोला है। उन्होंने कहा कि ajay mishra teni को बर्खास्त करने से सरकार का इनकार उसके नैतिक दिवालियेपन का सबसे बड़ा संकेत है। वहीं उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को, अ, तीखा हमला किया। प्रियंका गांधी ने ट्वीट कर लिखा कि नरेंद्र मोदी जी धर्म वर्णायता के चश्मे और धार्मिक पोशाक पहनने से यह तथ्य नहीं बदलेगा कि आप एक अपराधी की रक्षा कर रहे हैं। ajay mishra teni को बर्खास्त कर कानून के तहत आरोपिता, आरोपित किया जाना चाहिए। इसी के साथ बता दें कि आपको लखनऊ की सड़कों पर कांग्रेस कार्यकर्ताओं का सैलाब उमड़ पड़ा है। टेनी के इस्तीफे को लेकर अजय कुमार लल्लू और अनेकों कार्यकर्ता भी शामिल हो चुके हैं। लेकिन देखने वाली ये बात है कि एक तरफ जहां कल राकेश टिकैत से ये पूछा गया कि लखीमपुर वाले मामले पर आपका क्या कहना है, तो वहीं राकेश टिकैत अपना पल्ला झाड़ते नजर आए। और दूसरी तरफ अगर हम देखें कि प्रियंका गांधी पीड़ितों के न्याय के लिए अभी तक लड़ती नजर आ रही है और पीछे हटने का नाम नहीं ले रही है। ऐसी और खबरों के लिए देखते रहिएगा SPN9NEWS। धन्यवाद।